NetworkMarketing के अंदर कोई भी ऐसा लेवल नहीं है, कोई भी ऐसा टारगेट नहीं है जो अचीव नहीं हो सकता। आपको वो सक्सेस मिलेगी ही नहीं जब तक रिक्रूटमेंट नहीं होगी आपकी टीम में, आप नेक्स्ट लेवल पर नहीं जा सकते। If you are not growing you are dying. अगर आप ग्रो नहीं कर रहे तो आप मर रहे हो। और आपकी डाउनलाइन देख रही होगी कि हमारा जो लीडर है वो नए लोगों को लगातार लेकर आ रहा है। आपका बिजनेस और आपका चेक और आपका टीम साइज बढ़ता चला जाएगा आपकी आंखों के सामने। कि हमारा दिमाग स्क्वीज हो जाता है, सिकुड़ जाता है ऐसे लोगों के साथ रह के जो छोटा सोचते हैं। कि अगर एक इंसान को कामयाब होना है तो उसे अपने माइंड को डायरेक्शन देना बहुत जरूरी है, उसे मैप करना बहुत जरूरी है। So hello everyone and I hope you all are very very excited today. अभी जैसे कि सर बोल रहे थे कि are you excited? Well, मुझे नहीं पता आप में से कितने लोगों ने अपने घर से ये चिल्लाया हुआ yes I am excited, but मेरी यहां से आवाज निकल गई yes I am excited. So I hope जितना एक्साइटेड मैं हूं उतने एक्साइटेड आप सब हैं। एंड uh, आज का जो ट्रेनिंग है, because C NetworkMarketing एक ऐसी इंडस्ट्री है जो मेरे दिल के बहुत ज्यादा करीब है। मुझे लिटरली ऐसा फील होता है जितने लोग NetworkMarketing में आज जुड़े हैं सबके पास एक सपना है, एक सपना लेके सब चल रहे हैं। एंड कहीं ना कहीं जो लोग इस इंडस्ट्री से सक्सेसफुल हो चुके हैं उनका सिर्फ एक ही फर्ज बनता है कि जो आदमी आज शुरू कर रहा है उसे डायरेक्शन दी जाए। अगर आज आप सब लोग इस इंडस्ट्री में अपने कदम रख रहे हैं तो आपको एक राइट डायरेक्शन देना हमारा फर्ज है। सो, आज आपकी कंपनी ने ये इतना बड़ा इनिशिएटिव लिया कि आप लोगों को एक आ, कह सकते हैं कि एक डिफरेंट डायरेक्शन मिले, कुछ यूनिक कंटेंट मिले, कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन मिले जिससे आप लोग एक्चुअली NetworkMarketing इंडस्ट्री में आग लगा सकते हैं। अब जो आज का ट्रेनिंग है इसमें हम सेवन स्ट्रैटेजीज डिस्कस करने वाले हैं। सात ऐसी स्ट्रैटेजीज जो आपको NetworkMarketing बिजनेस के अंदर एक अल्टीमेट सक्सेस दिला सकती है। सो, अभी मैं अपनी स्क्रीन को शेयर करने वाला हूं आप सबके साथ, and I hope you all will be able to see my screen now. Just give me a second. So you can see my screen, I guess. Perfect. So we are going to talk about seven principles. सात ऐसे प्रिंसिपल्स जिन्हें फॉलो करके आपको इस बिजनेस के अंदर, इस NetworkMarketing बिजनेस के अंदर अल्टीमेट सक्सेस मिल सकती है। आप अपने बिजनेस के अंदर एक एक्सप्लोजन लेकर आ सकते हैं। सी, एक्सप्लोजन से मेरा मतलब क्या है कि धमाका करना। अब मुझे खुद ऐसा फील होता है क्योंकि जब हम कोई भी काम करते हैं, मुझे ये मेरा पर्सनल मानना है कि अगर हम कोई भी काम करें तो उसे इस लेवल पर करें कि हम आग लगा दें, या तो पूरी तरीके से इन्वॉल्व हो जाओ या बिल्कुल ही इन्वॉल्व मत हो। अगर आप NetworkMarketing बिजनेस के अंदर है, see I do not care लोग इस इंडस्ट्री के बारे में क्या बोलते हैं, क्या सोचते हैं। मुझे पर्सनली ऐसा फील होता है कि इंडस्ट्री के अंदर आने के बाद, इस बिजनेस में काम करने के बाद एक इंसान ऐसा फील करता है कि भैया इससे बढ़िया कोई काम ही नहीं है।
मेरे अपलाइन ने मेरी जिंदगी बदल दी। और जब तक इंसान ज्वाइन नहीं करता वो सोचता है पता नहीं NetworkMarketing कैसा बिजनेस होगा, मुझे लोगों से बात करनी पड़ेगी, कोई फलाना उसके बारे में क्या बोल रहा था, इंटरनेट पे हमने कुछ देखा था। तो NetworkMarketing बिजनेस में आने से पहले एक इंसान के अंदर हजार डाउट हो सकते हैं, पर जब वो इस बिजनेस के अंदर आ जाता है, वो इस बिजनेस को खुद एक्सपीरियंस करता है, उसकी साइकोलॉजी चेंज हो जाती है, वो फील करना शुरू कर देता है ग्रेटिट्यूड, थैंकफुलनेस फील करना शुरू कर देता है कि हमारा जो अपलाइन हमें पहले क्यों नहीं मिला, उसने पहले इस बिजनेस के बारे में क्यों नहीं बताया। और अगर आपको ऐसा फील नहीं होता तो खुद से पूछिए, अगर आप आज इस बिजनेस के अंदर हैं तो क्या आप ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करते हैं? Do you really thank God कि मैं इस ब्यूटीफुल प्रोफेशन के अंदर हूं? या आपको ऐसा लगता है कि हम फंस गए, हमें किसी ने इस बिजनेस के बारे में बताया और हम ऐसे ही आ गए, इसमें कुछ भी नहीं है? नो, यू थिंक डिफरेंट। आपको ऐसा लगता है कि हमें जो सक्सेस चाहिए, जो कामयाबी चाहिए, हमें जिंदगी में जितना कुछ हम सोच सकते हैं वो सब हमें इस बिजनेस से मिल सकता है। हम कुछ इस तरीके से सोचते हैं। तो जरा सोचिए, आज अगर आप किसी इंसान को इस बिजनेस में रिक्रूट करेंगे, वो क्या सोचेगा? वो, वो ये सोचेगा कि मुझे इस बिजनेस के अंदर जो इंसान लेकर आया है उसने मेरे साथ गलत किया है, अच्छा किया। वो डेफिनेटली ये सोचने वाला उसने मेरे साथ अच्छा किया, तो why not you do the same? So जैसे कि मैं आप सबको बता रहा था कि हमें फील होता है ग्रेटिट्यूड कि जिस इंसान ने हमें NetworkMarketing बिजनेस के बारे में बताया उसने हमारे साथ बहुत अच्छा किया। तो जरा सोचिए, जब आप लोगों को NetworkMarketing के बारे में बताएंगे, जब आप लोगों को इस प्रोफेशन के बारे में बताएंगे, वो आपके बारे में क्या सोचेंगे? क्या वो ये सोचेंगे कि हमें फंसा दिया, या वो ये सोचेंगे ये इंसान ने हमारी जिंदगी बदल दी? अगर वो ऐसा सोचने वाले हैं तो आप देरी किस चीज की कर रहे हो? So let us start today's training, जिससे आपका बिजनेस अब एक नेक्स्ट लेवल पर जाएगा। और जो सेवन प्रिंसिपल्स हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम स्टेप बाय स्टेप शुरू करेंगे। सो द नंबर वन प्रिंसिपल जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, देखिए ये जो प्रिंसिपल्स हैं ना, इनसे आपको बहुत टाइम बचने वाला है एंड आप स्ट्रेट अवे उस काम के ऊपर फोकस करने वाले हो जो आपके लिए जरूरी है। एंड हमारा पहला प्रिंसिपल यही कहता है, जिसका नाम है परीटो प्रिंसिपल। अब ये परीटो प्रिंसिपल है क्या? इसे एटी ट्वेंटी प्रिंसिपल भी बोलते हैं। एटी ट्वेंटी प्रिंसिपल का मतलब होता है कि हम जो भी काम कर रहे हैं, हम लाइफ में कुछ भी कर रहे हो, हर एरिया ऑफ लाइफ में बीस परसेंट ऐसी एक्टिविटीज होती हैं जिनसे अस्सी परसेंट रिजल्ट्स प्रोड्यूस होते हैं। मतलब हमारे सिर्फ बीस परसेंट ऐसे काम हैं जिससे हमारे पास अस्सी परसेंट पैसा आ रहा है। हमारे पास बीस परसेंट ऐसे एक्शंस हैं जिसकी वजह से हमारी हेल्थ अच्छी है। हमारे बीस परसेंट ऐसी एक्टिविटीज हैं या हमारे ऐसे कर्म हैं जिसकी वजह से हमारे रिलेशनशिप्स अच्छे हैं। और बीस परसेंट ही ऐसी एक्टिविटीज है NetworkMarketing में जिससे आपको अस्सी परसेंट सक्सेस मिलती है। मतलब आप जो भी काम कर रहे हो, व्हाटएवर यू आर डूइंग, उसमें से बीस परसेंट ऐसी एक्टिविटीज हैं जो आपको NetworkMarketing में सक्सेस दिलाएंगी और बाकी की अस्सी परसेंट एक्चुअल में बेकार है, क्योंकि उनसे सिर्फ बीस परसेंट रिजल्ट प्रोड्यूस होते हैं। तो अगर आपको जल्दी कामयाबी चाहिए, यू वांट कि मैं तेजी से सक्सेस को हासिल करूं, so you need to understand those twenty percent of the एक्टिविटीज और ऐसे वो जो काम है, और वो काम क्या है वो अभी हम डिस्कस करेंगे। अब इस परीटो प्रिंसिपल का मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, अपनी रियल लाइफ में भी देख सकते हैं। देखिए, लोग क्राइम्स कमिट करते हैं, 20% ऐसे क्रिमिनल्स हैं जो लगातार क्राइम्स कमिट कर रहे हैं, 80% क्राइम्स वो लोग कर रहे हैं। 20% ऐसे ड्राइवर्स हैं जो गलत गाड़ी चलाते हैं जिससे 80% एक्सीडेंट्स हो रहे हैं रोड पर। 20% अगर हम बात करें ऐसी फैक्ट्रीज हैं जिनकी वजह से 80% पॉल्यूशन हो रहा है एनवायरनमेंट में, और 20% ऐसी कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं, आपकी कंपनी के अंदर भी आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं। सो अगर आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, आप देख सकते हैं जो सेल है वो 20% ऐसे प्रोडक्ट्स की ज्यादा आती है, मतलब 80% तक आती है, और बाकी प्रोडक्ट्स की सेल सिर्फ 20% आती है। तो हमारा फोकस होना चाहिए उन 20% एक्टिविटीज पे या 20% प्रोडक्ट्स पे या 20% एक्शंस पे। अब network marketing की जब हम बात करते हैं तो ये 80-20 प्रिंसिपल network marketing में कैसे काम करता है, आइए इसे समझते हैं। network marketing के अंदर तीन ऐसे एमवीपीज हैं, तीन ऐसी एक्टिविटीज हैं जिससे आपको 80% रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। मतलब तीन ऐसे कौन से काम हैं, इन्हें समझते हैं। इन्हें या तो आप three pillars of success in network marketing बोलो, या मैं इन्हें बोलता हूं एमवीपीज। एमवीपी का मतलब होता है most valuable and profitable activity. I do not know आप जब भी ट्रेनिंग अटेंड कर रहे हो तो आपके पास अपना पैड एंड पेन है या नहीं है, बट मेरे पास है। मतलब अगर मुझे भी कुछ अच्छा मिलता है तो मैं उसे नोट करने के लिए रेडी हूँ। क्या आप रेडी हो? इफ नॉट तो आप बहुत कुछ मिस कर दोगे इस ट्रेनिंग से। I want आप इमीडिएटली पेन और पैड के साथ बैठे, because whatever you are going to learn उसे आप मिस ना करें, बाद में रिकॉल करने में भी इजी रहेगा। सो एमवीपी का मतलब है most valuable and profitable activity. अब मोस्ट वैल्यूएबल मतलब सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा वैल्यूएबल, जिसकी वैल्यू सबसे ज्यादा है, और प्रॉफिट मतलब जिससे पैसा आता है। तो ऐसी तीन एक्टिविटीज network marketing की कौन सी हैं, इन्हें समझते हैं। ये तीन एक्टिविटीज हैं। नंबर वन, रिक्रूटमेंट। आप जब तक रिक्रूट नहीं करोगे नए डिस्ट्रीब्यूटर्स को, आपका बिजनेस एक्सपैंड नहीं करने वाला, आपको पता है। बट इसके ऊपर अभी हम डिटेल में बात करेंगे। Number two, that is follow. अब हम बहुत टाइम से सुनते हुए आ रहे हैं ये चीज, the fortune is in the follow. जो आपका भाग्य है, जो किस्मत है, वो फॉलो अप में छुपी हुई है। बट अभी तक हमने इस पे क्या काम किया, will discuss that. And number three is training. Training किस चीज की, किस चीज की ट्रेनिंग लेना आपको जरूरी है, किस चीज की ट्रेनिंग आपको देना जरूरी है। चलिए आइए इन तीनों के ऊपर बात करते हैं, बिकॉज परीटो प्रिंसिपल कहता है कि हमारे को जो सक्सेस मिलेगी, 80% रिजल्ट्स मिलेंगे, वो 20% एक्टिविटीज से मिलेंगे। और network marketing में अगर वो 20% एक्टिविटीज को मैं समअप करूं तो आपके सामने भी स्क्रीन पर आपको दिख रही है वो तीन एक्टिविटीज हैं, recruitment, follow up and training. अब रिक्रूटमेंट, फॉलो अप, ट्रेनिंग की जब हम बात करते हैं, रिक्रूटमेंट का मतलब आप सबको पता है कि नए डिस्ट्रीब्यूटर्स को लेकर आना। ठीक है, मैं ये बोलता हूं और ये प्रूवन है, दिस इज प्रूवन कि network marketing के अंदर कोई भी ऐसा लेवल नहीं, कोई भी ऐसा टारगेट नहीं है जो अचीव नहीं हो सकता रिक्रूटमेंट के जरिए। और मैं आपको ये चैलेंज देता हूं कि आप रिक्रूटमेंट मत करो, आप रिक्रूटमेंट मत करो, आप जो करते हो वो करते रहो, प्रोडक्ट डेमोस करते रहो, आप लोगों को सिर्फ मोटिवेट करते रहो, आप अपनी टीम से बात करते रहो कि तुम क्यों काम नहीं कर रहे, आप जितने मर्जी काम कर लो, आप सिर्फ किताबें पढ़ते रहो, आप इस तरीके की ट्रेनिंग देखते रहो, बट उसके बावजूद भी अगर आप रिक्रूटमेंट नहीं करोगे, मेरा चैलेंज है, आपका कोई भी नया लेवल अचीव ही नहीं होगा, आपको वो सक्सेस मिलेगी ही नहीं जब तक रिक्रूटमेंट नहीं होगी आपकी टीम में, आप नेक्स्ट लेवल पर नहीं जा सकते। आप प्रोडक्ट रिटेल कर करके कर करके कर करके अपने चेक को स्टेबल कर सकते हो, नेक्स्ट लेवल पर नहीं पहुंच सकते। नेक्स्ट लेवल पर जाना है, नए डिस्ट्रीब्यूटर्स लाने पड़ेंगे, आपको अपने लेग्स को स्प्रेड करना ही पड़ेगा, उन्हें ओपन करना ही पड़ेगा। Till the time you will not do that, आपको सक्सेस नहीं मिलेगी। तो रिक्रूटमेंट जब इतनी इंपॉर्टेंट है तो हम करते क्यों नहीं, क्यों नहीं करते इसे समझते हैं। क्योंकि रिक्रूटमेंट करना, ध्यान से सुनना, रिक्रूटमेंट करना हमें बोरिंग लगता है और हमें मुश्किल लगता है। आप देखिएगा, जिन लोगों ने स्टार्टिंग में रिक्रूटमेंट करी, उनकी टीम ने काम करना शुरू किया, अब वो आराम से बैठे, आराम कर रहे हैं, कुर्सी पे बैठे आराम कर रहे हैं, हमारी टीम काम करेगी और हमें चेक आते रहेंगे। अब नेक्स्ट लेवल पर जाने के लिए वो सोच भी नहीं रहे, क्योंकि वो कंफर्ट जोन में जा चुके हैं। एंड ऐसे लोगों से ना आपको दूर रहना चाहिए, क्योंकि कंफर्ट जोन आपका दुश्मन है, और ऐसे लोग जो कंफर्ट जोन में है वो भी आपके दुश्मन है। आपको हमेशा ग्रो करना है, बिकॉज अगर आप ग्रो नहीं करोगे, मैं आगे बात करने वाला हूँ इस टॉपिक के ऊपर, if you are not growing you are dying. अगर आप ग्रो नहीं कर रहे तो आप मर रहे हो। तो अभी मैं इसके ऊपर बात करूंगा, बट मैं आपको बता रहा हूँ रिक्रूटमेंट एक्टिव होनी चाहिए। आपको पता आपकी टीम को सबसे ज्यादा मोटिवेट क्या करता है? आपको क्या लगता है आपकी टीम को सबसे ज्यादा मोटिवेट क्या करता है? सबसे ज्यादा आपकी टीम को मेरी ट्रेनिंग नहीं करेगी, Pushkar Raj Thakur की ट्रेनिंग सबसे ज्यादा मोटिवेट नहीं करेगी। आपके कंपनी के चेयरमैन या सीईओ के भी स्पीच देंगे ना, वो भी मोटिवेट नहीं करेगा उतना। आपको पता है मोटिवेट क्या करेगा? मोटिवेट करेगा जब आप सेमिनार्स के अंदर और वेबिनार्स के अंदर नए लोगों को लेकर आ रहे होगे ना आप, और आपकी डाउनलाइन देख रही होगी कि हमारा जो लीडर है वो नए लोगों को लगातार लेकर आ रहा है, रिक्रूट कर रहा है, जोड़ रहा है, डिस्ट्रीब्यूटर्स बना रहा है, लीडर्स बना रहा है, तो वो अपने आप मोटिवेट हो जाएंगे और वो भी काम करना शुरू कर देंगे। और आप पीछे से कितना ही जोर लगा लो और बोलो मैं तो नहीं करूंगा, मैं तो बॉस हूं भाई, मैं तो सो कॉल्ड लीडर हूं, मैं तुम्हारे को गाइड करूंगा, मैं तुम्हें बताऊंगा कैसे काम करना है, तुम करो, तो आप देखना ऐसे लोगों की टीम काम नहीं करती। वाई? बिकॉज लीडर काम नहीं करता। लीडर का काम करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपने कहावत सुनी होगी, मंकी सी मंकी डू, बंदर बंदर को देख के काम करता है। अब इंसान तो बंदर से बहुत ज्यादा एडवांस है, वो बिना देखे करते ही नहीं है। हम ह्यूमन बींग्स ऑस्मोसिस से सीखते हैं। ऑस्मोसिस क्या होता है कि साथ में रह के हमें अपने आप जो फीलिंग्स हैं, जो नॉलेज है, जो इमोशंस हैं और जो एक्शंस हैं वो ट्रांसफर हो जाते हैं। ऐसे लोगों की हम संगत में रहेंगे जो काम कर रहे हैं तो हम भी करेंगे, और ऐसे लोगों की संगत में रहेंगे जो आलसी हैं तो हम भी हो जाएंगे। अब अपलाइन सोचो, अगर वो आलसी हो गया और उसने रिक्रूटमेंट बंद कर दी तो क्या होगा?
तो चेक्स ग्रो नहीं करेंगे। What you are required to do is do active recruitment. Next, when I'm talking about follow up, अब फॉलो अप आप सबको पता है, आपके ट्रेनिंग्स के अंदर फॉलो अप हर बार बताया जाता है, फॉलो अप करो। अब ये फॉलो अप होता क्या है? फॉलो अप का बड़ा सिंपल सा मतलब है फोन उठाना और कॉल करना। किसे? एक तो उस इंसान को जिसे आपने प्रोस्पेक्ट किया है, मतलब जिसे आपने Network Marketing बिजनेस के बारे में बताया, और दूसरा फॉलो अप जो आप लोग मुझे नहीं पता करते हैं नहीं करते, करते होगे तो आपके चेक्स आ रहे होंगे, नहीं करते होगे तो डाउन जा रहे होंगे, वो है आपकी टीम को कॉल करना। अब टीम में उन लोगों को नहीं जो जिन्हें हमने रिक्रूट किया, सॉरी सॉरी सॉरी, अगर आप इसे गलत समझ रहे हो, टीम में कॉल किसे करना है ये भी बहुत जरूरी है, ना सिर्फ उसे जिसे आपने रिक्रूट किया, आपको उन लोगों को कॉल करना है जो आपके डाउनलाइन के डाउनलाइन के डाउनलाइन के नीचे भी काम कर रहे हैं। मतलब जो आपकी डेप्थ के अंदर लोग हैं काम कर रहे हैं, उनसे फोन पे अगर आपने बात कर ली, आपका फोन जाना उनके पास, आपको पता नहीं है, वो एक मोटिवेशन का बहुत बड़ा सोर्स है। वो तुरंत सुपर चार्ज अप हो जाते हैं, दोबारा से उनको रिमाइंड हो जाता है नहीं हमें और एफर्ट्स डालने हैं क्योंकि आपका फोन आया। बट अगर आप फोन नहीं करते तो आप क्या कर रहे हो, आप एक्चुअल में अपने साथ ही काम खराब कर रहे हो, अपनी पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहे हो। मैं आपको ये रियल एग्जाम्पल देना चाहूंगा। जब मैं एक्टिवली काम करता था फील्ड पे, तकरीबन सात आठ साल हो गए होंगे इस बात को, सात साल हो गए होंगे अप्रोक्सीमेटली। उस टाइम पे मान लीजिए मुझे एक मीटिंग देने एक घंटे दूर जाना अपने घर से, तो उस एक घंटे का टाइम मैं बिल्कुल मिस नहीं करता था। उस एक घंटे में मेरे पास सिर्फ दो काम होते थे, या तो मुझे फोन घुमाना और घुमाते ही रहना है, मतलब या तो उस प्रोस्पेक्ट को फोन घुमाऊंगा जिसे मैंने प्रेजेंटेशन दी थी, या फिर मैं उस इंसान को फोन घुमाऊंगा जो मेरे दिमाग में आ गया है, जिसका मैंने नाम लिखा हुआ है कि अच्छा आज मुझे बात करनी है। और वो नाम लिखना, आगे हम बात करेंगे माइंड मैपिंग के ऊपर, तो आपको समझ आएगा माइंड मैपिंग क्या होती है, आपको पता होगा कि बात भी किससे करनी है। सो, ये भी लोगों को नहीं पता होता, तो माइंड मैपिंग के ऊपर हम बात करने वाले हैं। But what I am telling you right now is कि आपका जो फोन है ना वो लगातार चलना चाहिए, और गर्लफ्रेंड से बात करने में नहीं, रिश्तेदारों से बात करने में नहीं, रिश्तेदारों से बात कर सकते हो if you are making them join in network marketing, otherwise उन लोगों से जिन्हें आपने प्रोस्पेक्ट किया, या फिर वो कहते हैं ना भागते हुए घोड़े हैं, ढूंढो और उन पर काम करो। तो नीचे काम करना है, आप कुछ ऐसे डाउनलाइंस होते हैं, आपने हमारे नीचे किसी क्यों बात करी, ऐसा कौन बोलेगा, ऐसा कौन बोलेगा? ऐसा वही बोलेगा जो आपको देखेगा कि यार आप तो काम करते नहीं हो और आप मेरे लोगों को काम करके हो सकता है खराब कर दो। बट आप सोचिए अगर आप काम कर रहे हो, आपके चेक्स आ रहे हैं लगातार, तो आपका जो डायरेक्ट डाउनलाइन भी है ना वो कितना ज्यादा खुश हो जाएगा जब आपके नीचे के नीचे के लोगों को आप कॉल कर रहे होगे। तो सामने वाला क्या सोचेगा, यार हमारा जो लीडर है ना वो रियल लीडर, वो रियल लीडर है, क्योंकि वो नीचे काम कर रहा है, वो सिर्फ बातें नहीं कर रहा, वो सिर्फ भाषणबाजी नहीं कर रहा। Network Marketing में बहुत लोग भाषणबाजी करते हैं, काम बहुत कम लोग करते हैं, बट अगर आपको काम करना है तो फॉलो बहुत जरूरी है। अब आप अपनी टीम से अगर यही पूछ लेते हो कि इस महीने की प्लानिंग क्या आपकी, इस हफ्ते आप क्या एक्टिविटीज करने वाले हो। आपको पता है आपकी सिंपल कॉन्वर्सेशन से आपका बिजनेस एक्चुअल में एक ना लीप लेने वाला है। लीप का मतलब होता है जंप, और जब जंप आएगी ना, आपके चेक में जंप आएगी, आपकी जो खुशी होगी वो आपके चेहरे पे अलग ही दिखेगी और आपकी टीम में वो ट्रांसफर होगी, क्योंकि ऑस्मोसिस, आप समझिए, ट्रांसफर होती है फीलिंग्स, और जब आपकी टीम में वो फीलिंग्स ट्रांसफर होंगी, see money is also the energy, और एनर्जी भी ट्रांसफर होती है, हमेशा चलती रहती है, रुकती नहीं कभी एनर्जी। तो जब वो टीम में ट्रांसफर होगी, टीम के भी चेक्स आएंगे। तो ये जो Human Psychology है ना, ये लोग समझते नहीं है, बट आज अगर आप समझ रहे हो और इस पे आपने इंप्लीमेंट कर दिया, you will see the results for sure. Next, next is our training. अब network Marketing में इसे कहावत बोल लो, क्योंकि मैं इसे काफी सालों से बोलता हुआ आ रहा हूं। इस कहावत को बोलते हैं the person with the marker earns with the earns the most. The person with the marker earns the most मतलब ये है कि जिस इंसान के हाथ में मार्कर है, मैं मार्कर ही ले लेता हूं, I have the marker. So the person with the marker, ये जो मार्कर है ना, व्हाइट बोर्ड मार्कर, इस व्हाइट बोर्ड मार्कर ने सबसे ज्यादा लीडर्स प्रोड्यूस करे network Marketing. अगर आपको विश्वास नहीं होता, अपने अपलाइन, सक्सेसफुल अपलाइन से पूछ लो कि इसकी कीमत क्या है। इसकी कीमत बीस रुपए नहीं है, बीस लाख रुपए भी नहीं है, इसकी कीमत वो है जो आप network Marketing इंडस्ट्री के अंदर काम करते करते अर्न करने वाले। इस मार्कर को अगर आपने हाथ में लेना सीख लिया और आप बोर्ड पर आके इस मार्कर के साथ ट्रेनिंग देना आपने शुरू कर दिया, I am telling you, आपके तो चेक्स बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, आपकी टीम भी देख के मोटिवेट होगी। और ये जो मैंने आपको यहाँ पे प्रिंसिपल दिया, ये जो कहावत बोली कि वो इंसान सबसे ज्यादा कमाता है ग्रुप के अंदर जिसके हाथ में मार्कर होता है। अगर आप मार्कर अपने हाथ में लेना शुरू कर दोगे, इसका मतलब क्या है कि आप ट्रेनर बन गए, आपने ट्रेनिंग देना शुरू कर दिया, आप सबसे ज्यादा कमा रहे होगे उस पूरे ग्रुप के अंदर। आपकी कंप्लीट जितना भी आपका साम्राज्य फैला हुआ है उसके अंदर जो इंसान ट्रेनिंग दे रहा है वो सबसे ज्यादा कमा रहा है। तो आप देखो कि आप ट्रेनिंग दे रहे हो, आप ट्रेनिंग से दूर भाग रहे हो। लोग दूर भागते हैं ट्रेनिंग से। क्यों भागते हैं ट्रेनिंग से दूर? क्योंकि उन्हें डर लगता है। पर आपको पता है डर इंसान का तब तक खत्म नहीं होता जब तक वो उसे एक्सपीरियंस नहीं कर लेता। मैंने अभी रिसेंटली पैराग्लाइडिंग करी, तो पैराग्लाइडिंग करते हुए मैं पूरी फैमिली को ले गया। अब उसमें मेरी मदर भी गई। अब स्टार्टिंग में मेरी मम्मी ने साफ मना कर दिया कि मैं पैराग्लाइडिंग नहीं करूंगी, मैं देख रही हूं और मुझे बड़ा डर लग रहा है। तो देख के तो डर लग रहा है, बहुत डर लग रहा है, तो उन्होंने साफ मना कर दिया। अब सबसे पहले जो मेरा छोटा भाई है उसने पैराग्लाइडिंग करी, उनका थोड़ा सा डर खुला देखते हुए। फिर मेरी सिस्टर गई, उनका डर और खुला। फिर मैं गया, उनका डर और खुल गया। जब मैं वापस आया मैंने कहा मम्मी आओ, उनका डर इतना खुल गया था कि कम से कम वो वहां पे आके खड़ी हो गई। जिस पहाड़ी से कूदना था, आप पैराग्लाइडिंग समझते हो, पहाड़ी से कूदना होता है, ऊपर पैराशूट खुल जाता है और हम ग्लाइड करते हुए नीचे आ रहे होते हैं, तो वहां तक खड़ी हो गई। मैंने कुछ नहीं करना, आंखें बंद कर लेना, उसके बाद आपको लगेगा कि इससे बढ़िया फीलिंग नहीं हो सकती दुनिया की। And she did exactly the same. उन्होंने जंप मार दी, क्योंकि तीन लोगों को देख लिया करते हो, network Marketing में भी ऐसे ही होता है, लोग देखते हैं, जब वो सक्सेसफुल लोगों को देखते हैं तो उन्हें लगता है हाँ यार अब तो हमें ज्वाइन कर लेना चाहिए, बट आपको अपनी सक्सेस को दिखाना पड़ेगा। तो वो फियर कब हटा? जब उन्होंने देखा और उसके बाद उसे एक्सपीरियंस किया। अब एक्सपीरियंस करने के बाद मेरी मदर ने सिर्फ पांच मिनट की पैराग्लाइडिंग करी, उसके बाद आधे घंटे वाला भी स्लॉट था कि आधे घंटे भी पैराग्लाइडिंग कर सकते हो। Now my mom was so excited कि वो आधे घंटे वाली पैराग्लाइडिंग के लिए भी जा सकती है। आप समझ रहे हो, जब इंसान ट्रेनिंग देना शुरू करता है उसे बड़ा डर लगता है लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, पता नहीं मैं कैसा बोल जाऊंगा, मैं अच्छा बोलूंगा बुरा बोलूंगा। बट आपने देखा होगा एक बार जब ये बोलने का चस्का चढ़ता है, लीडर्स इस बात से बड़ा समझ रहे होंगे मेरी बात से कि जब आप नए नए लोगों को सिखाते हो, उन्हें मौका देते हो स्टेज पे बोलने का, पहले उन्हें डर लगता है, बाद में जब वो बोल के चले जाते हैं, तालियां बजती हैं, अगली बार वो इंसान माइक ही नहीं छोड़ता, वो कहेगा मेरे को और बोलना है। क्यों बोलना है भाई? क्योंकि अब मजा आ रहा है, डर खत्म हो गया। अब आपको ये समझना है कि आपको अपनी टीम में ट्रेनर्स प्रोड्यूस करने हैं। ट्रेनर्स प्रोड्यूस हो गए, what is going to happen? एक लीडर लीडर प्रोड्यूस करता है, ट्रेनर ट्रेनर्स प्रोड्यूस करता है। एंड network Marketing में ट्रेनर्स प्रोड्यूस करने का साइकिल जब आ गया, आपका बिजनेस अपने आप ऑटो पायलट मोड पे स्नोबॉल इफेक्ट पे आ जाएगा। स्नोबॉल देखिए, एक पहाड़ से आपने टॉम एंड जेरी देखी होगी बचपन में, वो छोटा सा बर्फ का टुकड़ा फेंकते हैं, वो नीचे आता है, इतना बड़ा हो जाता है। क्यों होता है? क्योंकि वहां पे वो साइकिल चल रहा है, कंसिस्टेंट साइकिल चल रहा है। अब कंसिस्टेंट साइकिल अगर आपका इन तीन चीजों का चलेगा, रिक्रूटमेंट का, फॉलोअप का और ट्रेनिंग का, होगा क्या? होगा क्या? आपका बिजनेस और आपका चेक और आपका टीम साइज बढ़ता चला जाएगा आपकी आंखों के सामने, एंड फिर आपको मजा आएगा। बट इस मजे को लेने के लिए आपको थोड़ा सा एफर्ट डालने की जरूरत है इन तीन चीजों के ऊपर। अब ट्रेनिंग देनी किस चीज की है, किस चीज की ट्रेनिंग देनी है, ये और इंपॉर्टेंट है। Pareto principle again eighty twenty, training तो बहुत सारी है, बहुत कुछ सिखा सकते हैं टीम को, पर टीम को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है सिखाना वो है रिक्रूटमेंट के ऊपर ट्रेनिंग देना। अब रिक्रूटमेंट के अंदर मल्टीपल चीजें आ जाती हैं, prospecting, invitation, presentation, objection handling, closing. आप जब लोगों को स्किल्स के ऊपर ट्रेनिंग दोगे और उन्हें रिक्रूटमेंट करना सिखा दोगे, होगा क्या, आप देखोगे कि लोगों ने काम करना शुरू कर दिया। जिन लोगों को आप आलसी समझते थे ना, वही आपके लिए इनकम प्रोड्यूसिंग एसेट्स बन जाएंगे। अब अगर आपको लगता है कि आपने बहुत अच्छी ट्रेनिंग दी है, या कंपनी में तो बहुत अच्छी ट्रेनिंग होती है, हमारे लोगों को तो सब कुछ आता है, तो मैं आज आपको एक चैलेंज दे रहा हूँ अगेन, आप लिख लो, आप अपनी टीम का ना एक टेस्ट ले लो, टेस्ट कैसे लेना है? ये टेस्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये वन टू वन टेस्ट है। सामने बैठ जाओ आप अपने डाउनलाइन के और उसे बोलो कि भाई मैं एक नया आदमी हूं, इमेजिन करो आप मुझे बस में मिलते हो, मुझे बताओ कि किस तरीके से आप मुझे प्रोस्पेक्ट करोगे। जरा सुनना उसके शब्द और आपको ना सर पकड़ लोगे आप कि ये वही लोग हैं जिन्हें मैं इतनी ट्रेनिंग दे चुका हूं, उसके बावजूद इन्हें प्रोस्पेक्टिंग नहीं आ रही। अब उन्हें बोलना जरा इनवाइट कर अपने दोस्त को हमारे नेक्स्ट वेबिनार या सेमिनार के लिए, अपने सामने कराना, आपको समझ आएगा कि लोगों के अंदर स्किल्स की इतनी ज्यादा कमी है। अब लोगों को बोलना चल भाई अब हम बैठ गए सामने, आप अपने फ्रेंड के घर पे चले गए, प्रेजेंटेशन दे, प्रेजेंटेशन दो मुझे कि किस तरीके से आप मुझे ज्वाइन कराओगे। आप देखोगे कि लोगों को ना जो लगता है कि हम कर लेंगे, और आपको भी लगता है आपके आपके डाउनलाइन को आता है, बट उसे नहीं आता। और आपको कब पता लगेगा? जब आप टेस्ट लोगे। आप टेस्ट लोगे तो देखो चैलेंज है मेरी तरफ से आपको कि आप अपनी टीम का ना छोटा सा टेस्ट लो, उनकी स्किल्स का टेस्ट लो, चार ऑब्जेक्शन रख दो उनके सामने, भाई मेरे पास पैसे नहीं है मैं नहीं ज्वाइन कर सकता। सुनो कि वो क्या जवाब देते हैं, एंड जब जवाब आपको लगेगा यार ये तो सेटिस्फैक्टरी जवाब ही नहीं है, ये क्या कर रहा है, आपको समझ आ जाएगा कि आपका चेक क्यों नहीं बढ़ रहा और सामने वाले का चेक क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि कमी जहां पे है ना वो आपको समझ आने लग जाएगा। उस कमी को आइडेंटिफाई करना आज मैं आपको सिखा रहा हूं। The next principle which is known as Parkinson's law. So अभी जो आप ट्रेनिंग देख रहे थे ये ट्रेनिंग पार्ट है bang on in network marketing version 3 का। सी अगर आपको ये ट्रेनिंग वैल्यूएबल लगती है, आपको ऐसा लगता है कि इस ट्रेनिंग को आपने लिया और इससे आपको डेफिनेटली लाइफ में बहुत अच्छी सक्सेस मिल सकती है, तो जरा सोचिए ऐसी bang on in network marketing version 3 के अंदर 100 और ट्रेनिंग्स हैं। तो अगर ऐसी 100 और ट्रेनिंग्स आपको मिलती हैं तो उसकी वैल्यू क्या होगी और उससे आपकी जिंदगी पे क्या असर आएगा, आपके NetworkMarketing बिजनेस पर क्या असर आएगा, क्या इफेक्ट पड़ेगा। सो, अगर आप अपने बिजनेस को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, अपने बिजनेस के अंदर एक एक्सप्लोजन लेकर आना चाहते हैं, जिसे हम बोलते हैं बैंग ऑन, धमाका करना चाहते हैं, आप अपना चेक उस लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं जितना अभी आपकी कंपनी में किसी का नहीं है। What you can do, you can simply call the number जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है and you can join bang on in network marketing version 3। इस ट्रेनिंग की जैसी आपको 100 और ट्रेनिंग्स उस कोर्स के अंदर मिलने वाली है and it is going to be life changing. So do not miss this training. अगर आपने अभी तक ये कोर्स ज्वाइन नहीं किया है, मैं आपको बोलूंगा आप इस नंबर पर कॉल करो, इस कोर्स की जानकारी लो। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पीडीएफ के लिंक हैं, उस पर क्लिक करके आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी, आपको पूरा ब्रोशर डाउनलोड हो जाएगा कोर्स का, आपको पता लगेगा कितना कुछ है इस कोर्स के अंदर और कितना कुछ सीखना आपके लिए जरूरी है अगर आप NetworkMarketing में सक्सेसफुल होना चाहते हैं। So you call this number, join this course and I will see you in the training course now. Till that time you go self made.